हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल Tanu classes में। सो दोस्तों, आप लोग बहुत ज़्यादा कमेंट कर रहे थे और पूछ रहे थे कि थर्ड मेरिट लिस्ट अभी तक क्यों नहीं आया है और दोस्तों कब आएगा। तो दोस्तों उसी को इस वीडियो में बताएंगे, डिटेल में आपको बताएंगे। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं, थर्ड मेरिट लिस्ट में नाम आने के लिए आपको सुधार करना पड़ता था। जी हाँ दोस्तों, सुधार करने का डेट रखा गया था दो दिसंबर से लेकर के सात दिसंबर के बीच, लेकिन दोस्तों आज दस दिसंबर हो चुका है और सुधार करने का डेट सात दिसंबर तक था, लेकिन दोस्तों अभी तक थर्ड मेरिट लिस्ट जारी नहीं हुआ है। दोस्तों शायद आप लोगों को मालूम नहीं होगा, कुछ दिन पहले जब पीजी वन का यानी कि पीजी पार्ट वन का फर्स्ट मेरिट लिस्ट जारी होने वाला था, तो दोस्तों वो लोग का जारी बहुत दिन बाद हुआ। क्यों हुआ दोस्तों? उसका मात्र एक रीज़न था कि उन लोगों ने अपना मार्क्स अपडेट तो कर रहा था लेकिन सही से अपडेट नहीं कर रहा था। जी हाँ दोस्तों, कॉलेज भी अपडेट नहीं कर रहा था और मार्क्स भी अपडेट नहीं कर रहा था। तो दोस्तों आप लोग ये गलती किए होंगे कि अपना कॉलेज सही से अपडेट नहीं किए होंगे, या तो दोस्तों आप लोग कुछ गलती किए होंगे जिससे आपका थर्ड मेरिट लिस्ट अभी तक जारी नहीं हुआ है। जी हाँ दोस्तों, मैंने कॉलेज कॉल किया था और दोस्तों वहाँ से पता लगाया कि सर अभी तक क्यों नहीं थर्ड मेरिट लिस्ट जारी हो रहा है। तो दोस्तों उन लोगों ने बताया कि अभी भी बहुत बच्चे हैं जो अभी तक अपना मार्क्स सही से मतलब कि अपडेट नहीं किए, अपना कॉलेज वगैरह जो है सही से अपडेट नहीं किए, ठीक है, अपना सब्जेक्ट और कॉलेज सही से चेंज नहीं किए और अपडेट नहीं किए। तो दोस्तों आपको किस तरीके से यानी कि कैसे सही से अप्लाई कीजिएगा जिससे आपका नाम थर्ड मेरिट लिस्ट में आ जाए। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले वो देख लीजिए, उसके बाद फिर मैं आपको बताऊंगा थर्ड मेरिट लिस्ट कब जारी होगा। उससे पहले दोस्तों वीडियो को कर दीजिए लाइक और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि दोस्तों purnea University का कोई छोटी से छोटी अपडेट या फिर बड़ा से बड़ा अपडेट जारी होता है दोस्तों आपको इस चैनल पे सबसे पहले मिलता है। तो दोस्तों सिंपली आपको गूगल या फिर क्रोम ओपन करना है और दोस्तों वहाँ पर आपको टाइप करना है Purnea University. Purnea University के बाद सर्च करना है, शायद ही आप लोगों को मालूम होगा क्योंकि मैं ऑलरेडी बहुत सारा वीडियो बनाया हूँ। तो दोस्तों आपको Purnea University का ऑफिशियल साइट पर जाना है, purneauniversity dot A C dot in, ठीक है दोस्तों। उस पर क्लिक करने के बाद आपको एडमिशन 2020 न्यू वाला ऑप्शन पे जाना है। उसके बाद दोस्तों आपको लास्ट वाला ऑप्शन, ये भी न्यू वाला ऑप्शन पोर्टल पे जाना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों सबसे पहले दोस्तों देखिए वीडियो को ध्यान से देखिए, आपको क्या क्या करना होगा। जल्दी जल्दी में ना देखें दोस्तों वीडियो को, प्लीज़ आप लोग ध्यान से देखिए। सबसे पहले दोस्तों आपको सीटों की उपलब्धता वाला ऑप्शन पे जाना है। जी हाँ दोस्तों, जैसे जैसे मैं बताता हूँ वीडियो को आप लोग ध्यान से देखिए और जैसे जैसे मैं बोलता हूँ आपको उसी पे करना है। दोस्तों वीडियो मैं लंबी बनाना नहीं चाहता, लेकिन दोस्तों प्लीज़ आप लोगों के लिए बना रहा हूँ दोस्तों, वीडियो को एक बार ध्यान से जरूर देखिए। तो दोस्तों उसके बाद आपको डिग्री पे क्लिक करना है और दोस्तों वहाँ पर अपना आपको सब्जेक्ट चुनना है, जो भी आपका सब्जेक्ट है। जैसे कि मैं ऑप्शन के लिए लेता हूँ इंग्लिश ऑनर्स, ठीक है। आपको जो भी आपका ऑनर्स सब्जेक्ट है उसी को चुनना है, जैसे कि किसी का इकोनॉमिक्स, किसी का फिजिक्स, जो भी दोस्तों आपका ऑनर्स सब्जेक्ट है। उसके बाद दोस्तों आपको सब्जेक्ट ग्रुप में चुनना है और आप जानते ही हैं जो सब्जेक्ट लेंगे उसी का यहाँ पर ग्रुप आ जाएगा। जैसे इकोनॉमिक्स लेंगे अगर तो दोस्तों यहाँ पर भी आपका सब्जेक्ट ग्रुप में इकोनॉमिक्स आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों सिंपली आपको डिस्ट्रिक्ट पे सेलेक्ट करना है और दोस्तों आप जो भी डिस्ट्रिक्ट में एडमिशन लेना चाहते हैं, जरूरी नहीं कि पूर्णिया, मैं अगर पूर्णिया लूँगा तो दोस्तों आपको पूर्णिया नहीं लेना, आपको जो डिस्ट्रिक्ट में एडमिशन लेना है, चाहे तो किशनगंज, अररिया, कटिहार, जो भी जो भी डिस्ट्रिक्ट में आपको लेना है। चलिए दोस्तों मैं यहाँ सिंपली पूर्णिया सेलेक्ट करता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको शॉप पे क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप शॉप पे क्लिक करते हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर आपका कॉलेज का नाम दिया हुआ है, सारा कॉलेज का नाम, जितने भी कॉलेज है पूर्णिया मतलब कि पूर्णिया जिला के अंदर, ठीक है। और आप देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर टाइप दिया हुआ है, यहाँ पर टोटल सीट, यहाँ पर टोटल वैकेंसी। हम लोग को सिर्फ इससे, इससे और इससे मतलब है। सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पर देखना है कॉलेज।
कॉलेज देखने के बाद टोटल सीट देखना है और टोटल वैकेंट सीट देखना है। वैकेंट सीट मतलब खाली सीट। दोस्तों देखिए यहाँ पर क्या करना होगा, जब आप कॉलेज चेंज करेंगे तो यहीं से आपको पता चलेगा। दोस्तों सबसे पहले तो आपको कॉलेज देख लिया आप कि कौन सा कौन सा कॉलेज है, आप कॉलेज सारा देख लिए, ठीक है। अब दोस्तों जैसे ही आप वहाँ कॉलेज चेंज करेंगे तो वहाँ सारा ऑप्शन को आप रिमूव कर देंगे। सबसे पहले जैसे ही आप अपडेट करने के लिए जाइएगा तो वहाँ जितना भी कॉलेज है सारे को रिमूव कर दीजिएगा। उसके बाद दोस्तों सबसे पहले आपको वो कॉलेज चुनना है जिसमें सबसे ज़्यादा सीट खाली है। जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर तेईस सीट खाली है। कौन सा कॉलेज में? गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज धमदाहा, ठीक है। तो आपको सिंपली इस कॉलेज को सबसे पहले सेलेक्ट करना है। दोस्तों आप लोग ये बोलेंगे कि हम पूर्णिया कॉलेज पूर्णिया सेलेक्ट कर लेते हैं क्योंकि ये अच्छा कॉलेज है, या फिर दोस्तों आप बोलेंगे जीएलएम कॉलेज सेलेक्ट कर लेते हैं, यानी कि जिसमें कम सीट खाली है उस कॉलेज को अगर ले लेंगे तो दोस्तों इससे ये प्रॉब्लम होगा, उस कॉलेज में तो आपका सिलेक्शन नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि आपसे जिसका ज़्यादा मार्क्स है उसका पहले हो जाएगा। जो भी आप ऑनर सब्जेक्ट लिए हैं उसमें लेके आए सिक्सटी फाइव और कोई लेके आ गया सिक्सटी सिक्स, तो दोस्तों यकीनन बात है सबसे पहले उसका होगा। तो दोस्तों आपको वो कॉलेज चुना है जिसमें ज़्यादा सीट खाली है, इससे आपका ये होगा मतलब कि हंड्रेड परसेंट उम्मीद होगा कि पहला ही कॉलेज में हो जाए, ठीक है। अगर आप लोग कम सीट वाला लेते हैं तो आपका क्या होगा, थर्ड मेरिट में भी कॉलेज, क्योंकि जा, आप जानते हैं, मान लेते हैं दोस्तों आप पूर्णिया कॉलेज पूर्णिया ले लेते हैं, उसमें सात सीट खाली और सात सीट फुल हो गया, तो उस कॉलेज में तो आपका नहीं होगा। फिर सेकंड कॉलेज लेते हैं दोस्तों, आप मान लेते हैं जीएलएम कॉलेज लेते हैं, इसमें एक सीट खाली, ये भी फुल हो गया। मान लेते हैं दोस्तों आप तेईस वाला कॉलेज लेते हैं, ये भी फुल हो गया। तो दोस्तों इससे प्रॉब्लम आपको ये होगा कि थर्ड मेरिट में फिर से आपका नाम नहीं आए। तो दोस्तों हो सकता है इस कॉलेज में आए, लेकिन ज़्यादा चांस होता है दोस्तों फर्स्ट और सेकेंड में। अगर आपका फर्स्ट सेकंड कॉलेज में अगर नहीं होता फर्स्ट सेकंड थर्ड में, तो दोस्तों जरूरी नहीं कि फोर्थ फाइव कॉलेज में होता होगा, ठीक है। मैं जितने भी अभी तक जितने भी मेरिट देखा हूँ उसमें क्या हुआ है कि टोटल वो पांच कॉलेज सेलेक्ट किया, लेकिन पांच कॉलेज में दोस्तों ऊपर वाला जो तीन कॉलेज रहता है उसी में नाम आता है, और दो कॉलेज लास्ट वाला जो होता है उसमें नाम बहुत कम आने का चांस रहता है। जी हाँ दोस्तों, तीन ही कॉलेज में होता है, ये आप जरूर ध्यान दीजिएगा या फिर अपना दोस्तों से पता कीजिएगा। तो सिंपली दोस्तों आपको यहाँ से कॉलेज सेलेक्ट कर लेना जिसमें सबसे ज़्यादा सीट खाली है। उसके बाद दोस्तों आपको फिर से बैक जाना है। सिंपली दोस्तों अब आपको यहाँ पर यूजर नेम, पासवर्ड और यहाँ पर कैप्चा फिलअप करना है। दोस्तों इसके लिए मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना दिया हूँ, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन और आई बटन दोनों जगह दे दूंगा, ठीक है। यहाँ पर आई बटन है और यहाँ पर डिस्क्रिप्शन है, आपको यहाँ पर वीडियो का लिंक मिल जाएगा। आप वीडियो लिंक देख करके जैसे जैसे मैं चेंज करने के लिए बताया हूँ दोस्तों उसी तरह से कर लीजिएगा, क्योंकि वीडियो लंबी बनी है दोस्तों, इसलिए मैं आपको ये बता रहा हूँ। तो दोस्तों आपको वहाँ पर कॉलेज चेंज कर लेना सिंपली। और दोस्तों लास्ट में एक बात बताते हैं आप कब आएगी। तो दोस्तों आप लोग जानते हैं टोटल सीट जो है purnea University में कितना है, फिफ्टी थाउजेंड, ठीक है, आप लोग को शायद ये मालूम होगा। और दोस्तों अप्लाई हुआ है अंठावन यानी कि फिफ्टी एट थाउजेंड। दोस्तों फिफ्टी थाउजेंड है और फिफ्टी एट थाउजेंड अप्लाई हुआ है। और दोस्तों आप लोग जानते हैं फर्स्ट मेरिट में जो सिलेक्शन हुआ था यानी कि एडमिशन हुआ था वो टोटल चौबीस हज़ार था, और दोस्तों सेकंड मेरिट में जो सिलेक्शन हुआ था वो टोटल सोलह हज़ार था। तो इससे हमें ये पता लगा कि अभी भी Purnea University में सीट खाली है। तो दोस्तों कुछ दिन पहले एक नोटिस आया था Purnea University की तरफ से कि 45% तक जिसका मार्क्स रहेगा, ठीक है, 45% तक अगर आपका मार्क्स है तो दोस्तों आपका सेलेक्ट हो जाएगा। तो आप लोग घबराए नहीं, आप लोगों का सेलेक्ट हो जाएगा। और दोस्तों इसका डेट जो है मुझे लगता है 15 नवंबर से पहले आ जाना चाहिए और 12 नवंबर के बाद, यानी कि 12 से लेकर के 15 नवंबर के बीच 100% आपका थर्ड मेरिट आ जाना चाहिए और आपका एडमिशन जो है 16 नवंबर से हो जाएगा।
जैसे ही दोस्तों आपका नोटिस जारी होता है, कोई भी नोटिस जारी होगा आपको इस चैनल पे मिलेगा, इसलिए अभी भी आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों को एक बार शेयर जरूर कर दीजिए, बहुत वैल्यूबल इन्फॉर्मेटिव वीडियो है ये। फिर मिलती है नया वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।